हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत आप सबका आपके अपने YouTube channel Veer 8th class math में। हम कर रहे हैं chapter 3.1 and question number 7 and part number is B, that is the last question and last part of this exercise 3.1। Channel पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए और अपने फ्रेंड के साथ इसे शेयर करना ना भूलें और हमें कमेंट करके जरूर बताया करो कि आपको हमारा कंटेंट कैसा लग रहा है। ठीक है, देखिए हमें बताना है फाइनल जो रिजल्ट बताना है वो बताना है x plus y plus z plus w, यानी कि x ये रहा, इसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी, फिर y की, फिर z की और फिर w की वैल्यू हमें निकालनी पड़ेगी। तो सबसे पहले तो हम लीनियर पेयर वाली जो इजी इजी वैल्यू उसको निकाल लेते हैं। सबसे पहले x की वैल्यू निकाल लेंगे, है ना, फिर हम y की वैल्यू निकाल लेंगे, फिर हम लीनियर पेयर से z की वैल्यू निकाल लेंगे। इस w की वैल्यू अभी नहीं निकलेगी क्योंकि हमें अंदरूनी इंटीरियर एंगल निकालना पड़ेगा। इंटीरियर एंगल कैसे निकलेगा? इस क्वाड्रिलेटरल में sum of all interior sum वो होता है 360 डिग्री, उससे ये निकल जाएगा। तो वो बात की बात है, वो बाद में सोल्व करेंगे। पहले हम x y z की वैल्यू निकाल लेते हैं। सबसे पहले हम किसकी वैल्यू निकालेंगे? X की वैल्यू निकालते हैं। तो क्या बोलेंगे, x प्लस में 120 डिग्री इज इक्वल टू क्या होगा, 180 होगा। कारण बोलिए लीनियर पेयर या फिर क्या बोलेंगे, straight line. Linear pair full form में लिखूं क्या? चलो लिख देते हैं, लीनियर पेयर। लीनियर पेयर बोल दो या फिर बोलेंगे स्ट्रेट लाइन। स्ट्रेट लाइन पे बने हुए एंगल का सम कितना होता है, ये वाला कंप्लीट एंगल कितना हो जाएगा, 180 डिग्री। तो हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, हमें वैल्यू निकालनी है किसकी, x की। तो 120 प्लस का उस साइड जाके किस चीज का हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। 180 माइनस 120, देन आपका x आ जाएगा, वो कितना आ जाएगा, 60 डिग्री। तो सबसे पहले x की वैल्यू आ गई अपने पास और वो क्या आई, 60 डिग्री। इसको बुक्स में बंद कर देते हैं। अब निकालेंगे हम किसकी, अब निकालेंगे हम y की वैल्यू। Y की निकाल लेते हैं तो y प्लस में दूसरा एंगल क्या है, 80 डिग्री इज इक्वल टू क्या होगा, 180 डिग्री। रीजन बोलो, रीजन रहेगा लीनियर पेयर। फिर से क्या रीजन रहेगा, linear pair. Linear pair mean sum of two angles is equal to 180 degree. अब बताओ ये प्लस का उस साइड जाके किस चीज का हो जाएगा, माइनस का। Y is equal to 180 minus 80, then y is equal to आपका कितना आ जाएगा, y is equal to आ जाएगा आपका 100। ये आ जाएगी अपने सेकंड पार्ट की वैल्यू, सेकंड पार्ट की वैल्यू, यानी कि b का जो रिजल्ट आ गया वो क्या आ गया, v का, सॉरी y का जो वैल्यू आ गई वो आ गई 100 डिग्री। अब निकालते हैं अपन z की वैल्यू। क्या निकालेंगे, z की वैल्यू। तो z भी लीनियर पेयर से बनेगा, z प्लस इस एंगल का पूरा 180 डिग्री होगा, तो z plus 60 is equal to क्या रहेगा, 180 डिग्री। कारण क्या देंगे, लीनियर पेयर। लीनियर पेयर से इन दोनों का सम क्या रहेगा, 180 डिग्री रहेगा। अब बताओ ये प्लस का है 60, तो उस साइड जाके क्या हो जाएगा, माइनस का। Z minus sixty, sorry z is equal to 180 minus 60, तो z इज इक्वल टू क्या आ जाएगा आपका 120। क्या आ जाएगा, 120। तो यानी कि फाइनल जो अपने तीन वैल्यू आपको निकालने को कहा था मैंने और तीनों की तीनों वैल्यू आ चुकी है X Y Z. X is equal to 60 degree, Y is equal to Y is equal to 100 degree and Z is equal to 120 degree. अब निकालेंगे हम W की वैल्यू, लेकिन W की वैल्यू निकालने से पहले मैंने आपको बताया था ना, क्या बताया था कि सबसे पहले ये इंटीरियर एंगल निकालना पड़ेगा। मान लेते हैं आपका ये A है, क्या है, A है। पहले हमें A की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो अभी A की वैल्यू निकालनी है तो जो इंटीरियर एंगल है उनको देखो, इंटीरियर एंगल कौन कौन से हैं, 120 डिग्री, 80 डिग्री है ना, 160 डिग्री और ये A। थोड़ा सा मार्कर बड़ा करके मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ, आपके माइंड में सेट हो जाएगा। किससे करूँ, ग्रीन से कर देता हूँ, ठीक है। सबसे पहले देखो इंटीरियर एंगल, ये क्या है, 60 डिग्री, ये क्या है, 80 डिग्री, ये वाला क्या है, 120 डिग्री, और ये ए की वैल्यू हमें निकालनी पड़ेगी। यानी कि ये जो क्वाड्रिलेटरल अंदर बन रहा है इसमें ए की वैल्यू हमें निकालनी है। तो क्या बोलेंगे हम, लगाएँगे प्रॉपर्टी क्या, सम ऑफ, जय सरस्वती माँ, क्या बोलेंगे, sum of all interior angles of a quadrilateral. कोई भी एक क्वाड्रिलेटरल है उसके सभी इंटीरियर एंगल का सम क्या होता है, वो होता है आपका 360 डिग्री। याद है पीछे वाले क्वेश्चन में मैंने आपको एक्सप्लेन भी किया था। तो बताओ कौन कौन सा है, 60, 80, 120। क्या बोलेंगे, पहला एंगल 60 है, दूसरा एंगल 80 है, तीसरा एंगल 120 है। एक एंगल को आपने ए माना है और सबका सम कितना आ जाएगा, 360। 60, 80, 120 और ये वाला ए। क्लियर हो गई बात। अब हमें इनको ऐड करना है, कीजिए ऐड, बड़ा इजी ऐड करना। 80 प्लस 120 200, 200 प्लस 60 यानी 260 plus A is equal to 360, then A is equal to 360 minus 260, then final आपका जो ए आ जाएगा, ए आपका आ गया कितना, 100 डिग्री। ए आपका कितना आ जाएगा, 100 डिग्री। यानी कि अब जब हम ए निकाल चुके हैं, जब हम ए निकाल चुके हैं और ए अपना कितना आ गया, ए अपना आ गया जी कितना, 100 डिग्री। तो आप बताओ लीनियर पेयर से क्या ये बाहर वाला एंगल निकाल सकते हैं क्या? तो हम क्या बोलेंगे, नेक्स्ट स्लाइड पे चले जाते हैं। हम बोलेंगे ए प्लस डब्ल्यू, क्या बोलेंगे, A plus W is equal to 180 degree. Reason बोलो, A plus W is equal to 180 degree. Reason क्या रहेगा, लीनियर पेयर। क्या बोलेंगे, लीनियर पेयर। लीनियर पेयर बोलिए या फिर स्ट्रेट लाइन। अब बताओ ए की वैल्यू कितनी आ गई, 100 प्लस डब्ल्यू की वैल्यू निकालनी है is equal to 180 degree, then W is equal to 180 minus hundred, then W is equal to 80 degree. कितना आ गया? 80 डिग्री। यानी कि जो फाइनल हमें W की वैल्यू निकालनी थी वो कितना आ गया आपका? 80 डिग्री। क्लियर है भाई? हमें जो फाइनल रिजल्ट निकालना था वो निकालना था x plus y plus z plus w, ये किसके इक्वल होगा ये हमें बताना था। तो देखो x की वैल्यू कितनी आई थी? 60, y की 100, z की 120, 60 100 120, 60 100 120 और w की वैल्यू अभी निकाल ली है 80। इन सब का हमें क्या करना है? सम करना है। क्या करना है? सम। कीजिए सम। क्या बोलोगे? 120 80 200 300 360 360, है ना। ये अपना क्या आ जाएगा? फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। अब देखो बेटा, एक काम की बात बताता हूं आपको। पिछले सेवेंथ क्वेश्चन के ए पार्ट में मैंने बताया था कि कोई अगर ट्रायंगल हो तो ट्रायंगल के सभी एक्सटीरियर एंगल का सम क्या रहेगा? 360। तो यहां भी ये क्वाड्रिलेटरल है। क्या है? क्वाड्रिलेटरल है। हम एक क्वाड्रिलेटरल बना लेते हैं और उस क्वाड्रिलेटरल में कितने भी एक्सटीरियर एंगल हो, कितने का मतलब सिर्फ चार ही हो, है ना। जैसे मैंने ये क्वाड्रिलेटरल बना लिया आपको समझाने के लिए। तो बेटा जो इसमें एक्सटीरियर एंगल है, जैसे मान लेते हैं ये एक्सटीरियर एंगल है, है ना, जैसे मान लेते हैं ये एक्सटीरियर एंगल है, जैसे मान लेते हैं ये एक्सटीरियर एंगल है, और एक और ले लेते हैं, क्वेश्चन अपना खत्म हो चुका है लेकिन तुमको कुछ काम की बात बता रहा हूँ। एक लास्ट वाला ये मान लेते हैं कि ये एक्सटीरियर एंगल है। कौन कौन से एक्सटीरियर एंगल हो गए? ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया और ये हो गया। इनके नेम दे देते हैं हम, जैसे हम दे देते हैं इसको, ये मान लिया एक्स है, ये मान लिया वाई है, ये मान लिया जेड है और ये मान लिया डब्ल्यू है। X Y Z A B C D. तो बेटा लिख लेना नोट करके, ये थ्योरम है sum of all exterior angles of a quadrilateral हमेशा किसके इक्वल होता है? वो इक्वल होता है बेटा हमेशा किसके? 360 के। किसके इक्वल होता है? 360 के। इस बात को याद भी कर सकते हो, लेकिन हमें एक्सप्लेन करना जरूरी है क्योंकि याद के नंबर नहीं मिलेंगे, हमें एक्सप्लेन करना है। तो एक्स, वाई, जेड और डब्ल्यू, इन तीनों का सम कितना होगा? इन तीनों का सम 360 होगा, वो हमने ट्रायंगल में भी देखा। क्लियर है? तो ये थी आपके एक्सरसाइज 3.7 का लास्ट सेवंथ क्वेश्चन का बी पार्ट। होप सो मैं आपको समझाने में कामयाब रहा होगा। नहीं समझ में आया तो एक बार फिर से वीडियो को रिवर्स करके देख लीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि अपडेट आपको मिलती रहे, और इसे शेयर करना ना भूले। अगर कंटेंट अच्छा लगता है तो लाइक किया करो, कमेंट करके जरूर बताया करो और शेयर कर दिया करो। आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में हम इतना बेहतरीन math one by one question करवा रहे हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। Thanks and have a nice day.